नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और आप सभी के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर दूसरा आया है। तीस क्वेश्चन मैंने आपको कल करवा दिए थे, आज हम करेंगे थर्टी वन क्वेश्चन से शुरुआत। तो जो नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और अगर हमसे डेली की क्लास में जुड़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जुड़ सकते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है कि एसआई में बल का मात्रक क्या है? एसआई में बल का मात्रक क्या हो जाएगा? पहला क्वेश्चन, वेरी गुड, न्यूटन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एसआई में बल का मात्रक जो हो जाएगा वो आपका न्यूटन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या लिखा है? दूसरे नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, वायु क्या है? वायु जो है ये क्या है? तो वायु जो है एक प्रकार का मिश्रण हो जाएगा। वायु एक प्रकार का मिश्रण हो जाएगा। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जा सकता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जा सकता है? तो डायनामो के द्वारा, डायनामो के द्वारा। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में हम डायनामो के द्वारा बदल सकते हैं। चलिए, यदि पृथ्वी पर कोई भी चट्टान चंद्रमा पर ले जाई जाएगी तो, यदि पृथ्वी पर कोई भी चट्टान चंद्रमा पर ले जाई जाती है तो क्या होता है? उसके भार में कमी आ जाएगी। क्या आ जाएगी? उसके भार में कमी आ जाएगी। चलिए, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, सल्फर का उपयोग कैसे होता है? सल्फर का उपयोग किस में होगा? सल्फर का उपयोग डायनामाइट, गन पाउडर, बारूद, इन सभी में, इन सभी में आपके सल्फर का उपयोग होता है। डायनामाइट में, गन पाउडर में, बारूद में, इन सभी में। कम समय में हम ज़्यादा क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। बिल्ली को रात में अधिक दिखाई देता है क्यों? पुतली के कारण, पुतली की विशेष बनावट के कारण बिल्ली को रात में अधिक दिखाई देगा। उष्मा की सबसे अच्छी चालक कौन सी धातु है? उष्मा की सबसे अच्छी चालक कौन सी धातु है? चांदी हो जाएगी। उष्मा की सबसे अच्छी धातु चांदी हो जाएगी। गर्मी में मकान को सफेद रंग से पुतवाना क्यों पसंद करते हैं? उष्मा के अच्छे अच्छे परावर्तक होते हैं। सी वाला। केतली में लक, लकड़ी का हैंडल क्यों लगाते हैं? केतली में, क्योंकि लकड़ी का ताप कुचलता है और हैंडल गर्म नहीं होता, इसके कारण। अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? एक ही ताप और दाब पर समान आयतन वाली गैसों में अणुओं की संख्या समान होती है। निम्नलिखित में से यह नियम किसका है? बायल का, चार्ल्स का, गेलुसाक का या आवोगेंद्रो का? आवोगेंद्रो का। किसका है? एक ही ताप ए दाब पर समान आयतन वाली गैसों के अणुओं की संख्या समान होती है, यह है आपके आवोगेंद्रो का। अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? बायोगैस का मुख्य अवयव कौन सा है? बायोगैस का मुख्य अवयव कौन सा है? मीथेन हो जाएगा। बायोगैस का मुख्य अवयव हो जाएगा मीथेन।
जब हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तो क्या होता है? जब हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तो क्या होता है? ताप और दाब दोनों ही घटते हैं। जब हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाएंगे तो ताप और दाब दोनों घट जाएंगे। नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किसके द्वारा सही रखी जाती है? सिलियरी मांसपेशी के द्वारा। किसके द्वारा? सिलियरी मांसपेशियों के द्वारा। सूखी बर्फ होती है carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen peroxide. सूखी बर्फ, सूखी बर्फ जो होगी वो होगी कार्बन डाइऑक्साइड। साधारण नमक का वैज्ञानिक नाम, साधारण नमक का वैज्ञानिक नाम कौन सा होगा? Sodium chloride. साधारण नमक का वैज्ञानिक नाम सोडियम क्लोराइड। लुढ़कते हुए गेंद कुछ दूर लुढ़कने के बाद स्वयं रुक जाती है, किसके कारण? वेरी वेरी गुड, बिल्कुल सही। लुढ़कती हुई गेंद कुछ दूर लुढ़कने के बाद स्वयं रुक जाती हैं, वो किसके कारण होता है? 46 नंबर का बिल्कुल आपका सही आंसर आ चुका है। वो होता है अवरक्त। किसके कारण होता है? अवरक्त किरण के कारण। नहीं नहीं, और किसी का? वो होता है घर्षण बल के कारण। किसके कारण होता है? घर्षण बल के कारण। चलिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? ऑप्शन आपका ए वाला आ जाए। इसके अलावा आपके लिए बुक अवेलेबल है Pnst के लिए, अगर आप चाहें तो इसे घर बैठे मंगवा सकते हो। इसमें BOLOGY, ZOOLOGY, physics, chemistry के क्वेश्चन है साढ़े सात हज़ार, तो आप इसे घर बैठे बुक मंगवा सकते हो। आप चाहें तो ANM की भी मंगवा सकते हो। आपके लिए ANM के लिए बुक भी अवेलेबल, ANM और Pnst के पेपर अवेलेबल हैं, ओल्ड पेपर और बुक अवेलेबल, आप जो चाहे वो मंगवा सकते हो इस नंबर पर आप संपर्क करके। अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, संगमरमर किसका रूप है? संगमरमर किसका रूप है बताइए। संगमरमर चूने पत्थर का, चूना पत्थर का। संगमरमर चूना पत्थर। शहरों में तालाब का पानी शुद्ध करने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? शहरों में तालाब का पानी शुद्ध करने के लिए क्लोरीन गैस। कौन सी? Chlorine gas. लोहे में जंग लगना मुख्य कारक है, किसका कारक है? लोहे में जंग लगना मुख्य कारक ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का। कुपोषण से सबसे अधिक किसकी कमी होगी? कुपोषण से सबसे अधिक किसकी कमी होगी? प्रोटीन की कमी। किसकी? प्रोटीन की कमी। रोबोट क्या है? रोबोट क्या है? मनुष्य से मिलता जुलता एक यंत्र जो आदेश अनुसार कार्य करता है रोबोट कहलाता है। दो समांतर दर्पणों के बीच प्रतिबिंब बनता है। दो समांतर दर्पण के बीच कौन सा प्रतिबिंब बनेगा?
अनंत अनंत। जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो, जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो ऊपर उठ जाता है। क्या हो जाता है? ऊपर उठ जाता है। पृथ्वी पर कोई गतिशील पिंड विश्राम की अवस्था में निम्नलिखित में से किसके कारण से आता है? घर्षण बल के कारण। किसके कारण? घर्षण बल के कारण। क्या कारण है कि गेंद किसी भी ऊंचे स्थान पर अधिक उछलती है? क्या कारण है? क्योंकि ऊंचे स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण बल कम हो जाता है। मात्रा के साथ निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक गुण प्रभावित नहीं होता? मात्रा के साथ घनत्व, घनत्व ऑप्शन आपका डी वाला। जब सूर्य की रोशनी किसी भी प्रिज्म में से होकर गुजरती है तो बताइए किस रंग का अपवर्तन सबसे अधिक होगा? बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा कि जब सूर्य की रोशनी किसी भी प्रिज्म में से होकर गुजरती है तो किस रंग का अपवर्तन सबसे अधिक होगा? नीले रंग का, नीला। मैक नंबर किससे संबंधित है? Mach number very IMP question. हवाई जहाज की गति ऑप्शन सी। जब कोई मनुष्य रोशनी से अंधेरे कमरे में घुसता है तो उसे कुछ समय तक कुछ नहीं दिखाई देता है, बाद में उसे दिखाई देता है, आरंभ होता है। क्यों? क्योंकि उसकी आंखों की आइरिस सिकुड़ जाती है। और फिर तीस क्वेश्चन खत्म होने वाले हैं। बिजली के हीटर में नाइक्रोम धातु का तत्व उपयोग में लाया जाता है, क्यों? यह क्वेश्चन Pnst में पूछा हुआ था। क्योंकि इसकी प्रतिरोधकता अधिक होती है, इसका गलनांक अधिक होता है, इसमें अधिक शक्तिशाली विद्युत धारा प्रवाहित की जा सकती है। यह सभी ऑप्शन आपका डी वाला आ जाएगा। ये आज मैंने फिर इस क्वेश्चन कराए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।